हेलो स्टूडेंट्स, पिछली बार हम लोग पढ़े थे Integration और पिछले वीडियो में हम लोग ने Integration के 5.6 का जितना भी बेसिक कॉन्सेप्ट था वो क्लियर कर लिया था। इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे कुछ क्वेश्चन से। आज हम लोग तीन क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3। ये तीन क्वेश्चन अगर तुम लोगों ने अच्छे से देख लिए तो मेरे ख्याल से तुम्हें पूरा एक्सरसाइज बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। बेसिक जितना भी था पिछले वीडियो में देख लिया था, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो पहले उस वीडियो को देखो, क्योंकि उसके बिना तो ये समझ में आने वाला है नहीं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। Let us come towards our question number 1। चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 के ऊपर। यहाँ पर देखो, ये हमारे पूरे एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे किया जाता है वो तो मैं तुम लोगों को पहले बता चुका हूँ। अभी तक इतने टाइम से तो कर रहे हैं हम लोग। क्या लिखते हैं हम लोग? लिखते हैं लेट, फिर हम लोग क्या लिखते हैं I is equals to integration, let I यानी integration is equals to integration का सिंबल, फिर पूरा क्वेश्चन जो दिया लिख लूँगा, टू एक्स प्लस वन अपन में क्या दिया हुआ है, एक ब्रैकेट में दिया है एक्स प्लस वन और एक ब्रैकेट में दिया x minus two d x. ये मेरा क्वेश्चन दे रखा है मुझे। अब मैंने पिछले वीडियो में तुम लोगों ने, तुम लोग पहले बोल रहा हूँ पिछला वाला वीडियो पहले देख लो, वरना यहाँ पे क्या बोलूँगा समझ में ही नहीं आएगा। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि हम लोगों को क्वेश्चन में अपॉन दिखेगा और डिनोमिनेटर में ब्रैकेट्स दिखाई देंगे, जो कि इसमें दिख रहे हैं। अच्छा, डिनोमिनेटर में कितने ब्रैकेट दिख रहे हैं? एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट। तो सब्सटीट्यूशन कौन सा करेंगे हम लोग बच्चा? यहाँ पे देखो, पिछली बार चार्ट दिखा था तुम लोगों को समझाता चार्ट कैसे कैसे क्या क्या है। तो इस चार्ट के हिसाब से दो ब्रैकेट वाला कौन सा है, ये रहा। देखो यहाँ पर देखो, ये दिख रहा है, ये इसमें दिख रहा है एक ब्रैकेट दो ब्रैकेट। तो हम लोगों ने देखा था दो ब्रैकेट रहता है तो सिंपल रहता है, ए के अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी के अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, ऐसे क्या कर देने का, सब्सटीट्यूट कर देने का। तो मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं वही सब्सटीट्यूशन स्टार्ट करता हूँ। मैं यहाँ पर लिखता हूँ लेट, मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, लेट, पूरा क्वेश्चन छाप देने का। याद है पिछले बार मैं बता चुका हूँ ये सब सारी चीज़ें। टू एक्स प्लस वन नीचे क्या एक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में लिख देता हूँ, फिर एक्स माइनस टू दूसरे ब्रैकेट में मेरे को क्वेश्चन दे रखा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इस पूरे क्वेश्चन को मैं मान लूँगा इक्वल टू एक कांस्टेंट ए एक कांस्टेंट बी, ए के अपॉन में पहला वाला ब्रैकेट यानी x plus one plus B के अपॉन में दूसरा वाला ब्रैकेट यानी कि एक्स माइनस टू। ये मैं सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ, ये मैं क्या कर रहा हूँ, सब्सटीट्यूट पूरे क्वेश्चन को ए के अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी के अपॉन में दूसरा ब्रैकेट। और ऐसा क्यों किया मैंने पिछले वीडियो में बताया था। चलो ठीक है, ये हम लोगों ने कर लिया एक बार, ये हम लोगों ने इतना कर लिया। उसके बाद पता है अपना सेकंड स्टेप क्या होता है। अपना सेकंड स्टेप है ना, हम लोगों को चाहिए ए और बी की वैल्यू। अपने को क्या चाहिए, ए और बी की वैल्यू। कौन से कौन से ए की वैल्यू, ये जो कैपिटल ए दिख रहा है ये और ये जो कैपिटल बी दिख रहा है ये, ये दोनों कांस्टेंट है ना, इनकी वैल्यू चाहिए अपने को। तो इनकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, ऑफकोर्स ही बात है इसी क्वेश्चन में से निकालेंगे। तो ना पहले ना मैं इसको हाईलाइट कर लेता हूँ, इसको मैं क्या कर लेता हूँ हाईलाइट। तुम्हें चाहिए तो तुम भी इसको हाईलाइट करके रखना, क्योंकि ये जो सब्सटीट्यूशन अपने लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है।
बाद में हम लोग भटक नहीं जाए इसलिए इसको हाईलाइट कर दिया, बाद में इसका यूज़ करेंगे। अभी फिलहाल के लिए ए और बी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, वेरी सिंपल, देखना हर बार सेम स्टेप होंगे। ये जो पूरा डिनोमिनेटर दिख रहा है यहाँ पर, ये यहाँ पर क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। अगर मैं इस पूरे डिनोमिनेटर को यहाँ से उस साइड भेज दूँ, इक्वल टू के उस साइड में, तो वहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। अच्छा, मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, ए के साथ होगा कि बी के साथ? दोनों के बीच में प्लस है ना, तो ये पूरा टर्म जाएगा, एक बार ए के साथ भी मल्टीप्लाई होगा, पूरा टर्म जाके एक बार बी के साथ भी मल्टीप्लाई होगा। यही रूल होता है ना। अगर देखो ऐसा कभी है वन अपॉन फोर, वहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है ए प्लस बी, तो भाई जब फोर जाएगा तो फोर ए से भी मल्टीप्लाई होगा और बी से भी होगा। वैसे ही पूरा टर्म ए से भी मल्टीप्लाई होगा और बी से भी, तो हम लोगों को कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। ये पूरा डिनोमिनेटर वहाँ पे चला गया, तो यहाँ पे सिर्फ क्या बचा, ऊपर ऊपर बचा टू एक्स प्लस वन, पूरा डिनोमिनेटर उधर गया, तो उधर क्या लिखा होता है, उधर लिखा होता है ए अपॉन में एक्स प्लस वन। पूरा डिनोमिनेटर डिवाइड हो रहा था, वहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो गया, तो मल्टीप्लाई में आ गया x plus one x minus two, क्या आ गया एक्स प्लस वन और एक्स माइनस टू प्लस यहाँ पर b upon x minus two पहले से लिखा हुआ था, अब वहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहे हैं, क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, x plus one x minus two, denominator गया, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई हो गया। उसके बाद क्या होगा, देखो ये भी एक्स प्लस वन है, ये भी एक्स प्लस वन है, काट सकता हूँ मैं इन दोनों को, हाँ ऑफकोर्स सी बात है काट सकते हैं, ये भी एक्स माइनस टू, ये भी एक्स माइनस टू कट जाएगा। तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग लिखेंगे यहाँ पर ये टू एक्स प्लस वन, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है ए, यहाँ पे क्या लिखा है ए, तो ए करेंगे। उसके बाद इसमें क्या आ जाएगा एक्स माइनस टू लिख दिया मैंने, प्लस यहाँ पर क्या लिखा है बी, तो मैं बी लिखता हूँ। यहाँ पर बचा क्या, ये सब तो कट गया, क्या बचा एक्स प्लस वन बचा, क्या बचा एक्स प्लस वन, ऐसा कुछ बच रहा है अपने पास। समझ में आया इतना, यहाँ तक समझ में आया। डिनोमिनेटर को उधर भेजो, जो कट रहा है उसको काट दो, डिनोमिनेटर सबसे मल्टीप्लाई होगा, जहाँ पे जो कटेगा काट दो, जो बचेगा वो लिख दो। ये लिख दिया इतना मैंने। इसके बाद ए और बी की वैल्यू निकालने का ना अपना एक बहुत सा यूनिक सा तरीका है। ये तरीका तुमको बहुत अच्छे से सीखना है, मैं भी बताऊंगा, बहुत अच्छे से ध्यान देना, क्योंकि ये नहीं आएगा ना तो कुछ नहीं समझ में आएगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, मुझे ए की वैल्यू चाहिए और बी की वैल्यू चाहिए। अब मैंने सोचा यार ए की वैल्यू कैसे निकालूँ, बी की वैल्यू कैसे निकालूँ, तो उसके लिए मेरे पास एक आइडिया है। मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर मैं इस पूरे इक्वेशन में से बी को गायब कर दूँ, बी को क्या कर दूँ, गायब कर दूँ, बी को हटा दूँ, अगर बी हट गया तो पता है क्या होगा, मुझे ए की वैल्यू मिल जाएगी। अगर मैं पूरे इक्वेशन में से ए को हटा दूँ तो पता है मुझे क्या होगा, मुझे बी की वैल्यू मिल जाएगी। अगर मुझे ए की वैल्यू चाहिए तो बी को हटाना पड़ेगा, बी की वैल्यू चाहिए तो ए को हटाना पड़ेगा। लेकिन हटाने के लिए क्या करेंगे, कैसे हटाएंगे सर, तो वो मैं तुम लोगों को देखो मैं बताता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, पहले मान लो मेरे को ए की वैल्यू निकालनी है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टू फाइंड ए। मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा टू फाइंड A, to find A. मेरे को किसकी वैल्यू ढूंढनी है, ए की वैल्यू। इस ए की वैल्यू मुझे चाहिए। अच्छा ए की वैल्यू चाहिए तो किसको हटाना पड़ेगा, बी को हटाना पड़ेगा। तो बी देखो, बी किधर, बी इधर है क्या, इधर है क्या, नहीं नहीं नहीं, इधर है बी, हाँ ये रहा बी। बी के बाजू में एक ब्रैकेट दिख रहा है, ब्रैकेट में क्या लिखा है, एक्स प्लस वन। क्या लिखा हुआ है, एक्स प्लस वन। तुम लोग खुद सोचो, अगर मैं इस एक्स की जगह पर, ये जो दिख रहा है एक्स, इस एक्स की जगह पर मैं क्या पुट कर दूँ, माइनस वन। क्या पुट कर दूँ, माइनस वन। तो यहाँ पर एक्स की जगह आ जाएगा माइनस वन, यहाँ पर लिखा है plus one, minus one plus one क्या हो जाएगा, कैंसिल, कितना बचेगा, जीरो। और ये बी उन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो बी इंटू जीरो भी क्या हो जाएगा, जीरो, मतलब बी हट जाएगा। बी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। बस यही अपने को करना है। हम लोग देखेंगे कि भाई ए की वैल्यू चाहिए तो बी को जीरो बनाना पड़ेगा, मतलब बी को हटाना पड़ेगा। अच्छा बी इधर है, बी के बाजू में ब्रैकेट में क्या एक्स प्लस वन, मैं एक्स की जगह क्या डाल दूँ कि पूरा कट के जीरो हो जाए। तो यहाँ पे प्लस वन लिखा है, मैं एक्स की जगह माइनस वन डाल देता हूँ, कट के जीरो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ put x equal to minus one. मैंने क्या डाला, टू फाइंड ए, मुझे ए की वैल्यू चाहिए, तो बी को हटाने के लिए मैं एक्स की जगह क्या डालूंगा अभी, माइनस वन। अब बी हटेगा क्या, देखो कैसे हटता है। तो there for अब ये पूरा इक्वेशन वापस आएगा। यहाँ पे क्या लिखा था टू, तो मैं भी लिख दूंगा टू। यहाँ पे क्या लिखा है एक्स, एक्स मतलब क्या, मैंने भी बोला एक्स की जगह माइनस वन पुट कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैं ब्रैकेट बना के लिख देता हूँ माइनस वन। यहाँ पे लिखा है प्लस वन, तो मैं भी लिख देता हूँ plus one equals to A, तो मैं भी लिखूंगा ए। फिर ब्रैकेट में एक्स लिखा है, एक्स का वैल्यू क्या डालूंगा माइनस वन। फिर माइनस टू लिखा है तो मैं माइनस टू लिख देता हूँ। फिर यहाँ पे प्लस है, मैं भी लिखता हूँ प्लस। फिर यहाँ पे बी है, मैं भी लिख देता हूँ बी। यहाँ पर एक्स है ना, एक्स की वैल्यू हम लोगों ने क्या डाली अभी माइनस वन डाली, तो माइनस वन। यहाँ पे बाजू में क्या प्लस वन, खत्म हो गया। उसके बाद देखो होगा क्या, बाकी सब तो ठीक है सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखो ना माइनस वन प्लस वन क्या हो जाएगा, कट जाएगा। माइनस वन प्लस वन क्या हो जाता है zero, b into zero zero, पूरा बी गायब। तो देखो बचेगा क्या, टू इंटू माइनस वन, दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, बीच में कुछ नहीं, नहीं मल्टीप्लाई। टू वन ज़ा टू और माइनस है तो माइनस टू, यहाँ पर क्या लिखा plus one equals to A, bracket में देखो minus one minus two, minus minus वाले नंबर प्लस हो जाते हैं, आंसर में माइनस लिखा जाता है, तो minus one minus two plus करके थ्री आएगा, आंसर में माइनस लिख दूंगा। प्लस ये जो बी वाला पार्ट था तो पूरा जीरो हो चुका है, तो उसको लिखूँ या नहीं लिखूँ फर्क नहीं पड़ता, मैं उसको नहीं लिखूंगा, बी वाला पार्ट हट चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जरा, माइनस टू प्लस वन मतलब वन में से माइनस टू किया कितना आएगा, माइनस वन आ जाएगा, equals to minus three into A करूँगा तो आ जाएगा माइनस थ्री ए। मुझे ए की वैल्यू चाहिए ना, तो ए की वैल्यू चाहिए तो सिर्फ ए को वहाँ पे रखूँगा, उसके साथ में जो नंबर है माइनस थ्री, वहाँ पे कुछ नहीं यानी मल्टीप्लाई हो रहा है, उसको यहाँ पे लेके आ जाओ, क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा। तो मैं minus one equals to A, वो जो माइनस थ्री है उसको वहाँ से उठा के इधर लेके आऊँगा तो इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड में माइनस थ्री, माइनस माइनस कट जाएगा, तो बचेगा क्या मेरे पास, मेरे पास बचेगा A is equals to one upon three.
क्या बचेगा हम लोगों के पास, a is equals to one upon three. ये मिल गई मुझे ए की वैल्यू। इतना समझ में आया, ए की वैल्यू आ गई, इतनी ए की वैल्यू आ गई। और सेम इसी मेथड से हम लोग बी की वैल्यू भी अभी निकालेंगे। देखो मैं बोल रहा हूँ ये चीज़ जब पहली बार हम लोग देखते हैं ना तो लगता है कि बहुत हार्ड है, पर रियलिटी में बहुत आसान है। अभी देखो तुम लोग जैसे जैसे देखते जाओगे ना तुम लोग को लगेगा कि अरे हाँ आसान तो है, इतना भी कुछ हार्ड है नहीं। तो चलो ठीक है, देखते हैं अभी हम लोग चलते हैं बी की वैल्यू निकालते हैं। अच्छा बी की वैल्यू ना यहीं पे मैं साइड में निकाल देता हूँ, कहाँ अलग जाएंगे करने के लिए, यहीं पे निकाल देता हूँ साइड में। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ to find B, to find B, B की वैल्यू चाहिए अपने को। तो बी की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे को बी की वैल्यू चाहिए, ए को ज़ीरो बनाना पड़ेगा। मेरे को बी की वैल्यू चाहिए ना तो ए को हटाना पड़ेगा। हटाएंगे कैसे, ज़ीरो बना के। अब तुम लोग सोचो ए के बाजू में ब्रैकेट में दिया एक्स माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू है, मैं एक्स की जगह पे क्या रख दूँ कि पूरा जीरो बन जाए, मैं यहाँ पे प्लस टू रख देता ना, ये प्लस टू ये माइनस टू दोनों कट जाएंगे, जीरो बन जाएगा, पूरा ए गायब हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ put x is equals to plus two यानी कि टू, प्लस टू मतलब सिर्फ टू ही, टू टू ही मतलब प्लस टू होता है, सिर्फ टू लिखेंगे चलेगा। एक्स की जगह टू डाल दूंगा, टू माइनस टू कट के जीरो हो जाएगा, ए हट जाएगा। तो चलो ठीक है, अब पूरा इक्वेशन वापस से लिखूंगा मैं। क्या लिखूंगा मैं, देयरफॉर यहाँ पे क्या लिखा है टू एक्स प्लस वन, तो मैं भी लिखूंगा टू एक्स मतलब क्या डाला मैंने, टू डाल दिया, प्लस वन इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है ए और ब्रैकेट में एक्स माइनस टू, तो ए ब्रैकेट में एक्स, एक्स मतलब क्या डाला मैंने टू और minus two plus B, B के ब्रैकेट में क्या है एक्स प्लस वन, एक्स यानी टू प्लस वन, खत्म हो गया। इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे क्या है प्लस वन, यहाँ पे टू और माइनस टू कट के जीरो हो जाएगा, पूरा ए ही जीरो बन जाएगा, छोड़ दो इसको, बचेगा बी, और ब्रैकेट में टू प्लस वन कितना होता है थ्री, तो फाइव, फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव, वहाँ पे क्या आ जाएगा थ्री बी, थ्री वहाँ पे मल्टीप्लाई और इधर ले लो डिवाइड हो जाएगा, तो फाइव अपॉन में three is equals to B, ये मेरे को बी की वैल्यू मिल गई फाइव अपॉन थ्री। मुझे किसकी वैल्यू मिल गई बी की, मुझे ए की वैल्यू मिल गई वन अपॉन थ्री, मुझे बी की वैल्यू मिल गई फाइव अपॉन थ्री। एक बार ये दोनों वैल्यूज मिल गई, बस मेरा काम खत्म, मेरा काम खत्म। खत्म मतलब क्या, आंसर आ गया क्या? नहीं, आंसर नहीं आया, आंसर आ जाएगा, देखो कैसे आएगा आंसर, वेरी सिंपल। याद करो हम लोगों ने स्टार्टिंग में जो सब्सटीट्यूशन किया था, ये देखो जिसको हाईलाइट भी किए थे, इसमें मैंने क्या मान लिया था कि पूरा क्वेश्चन जो होगा वो इसके बराबर होगा, इसके ए अपॉन में पहला ब्रैकेट प्लस बी अपॉन में दूसरा, इसके बराबर होगा। तो क्या मैं वापस से जब Integration लिखूंगा तो मैं इस पूरा क्वेश्चन इसको हटाकर इस पूरे की जगह पर ये लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, क्योंकि ये पूरा क्वेश्चन इसके बराबर है, तो मैं क्वेश्चन लिखूँ चाहे ये लिखूँ चलेगा। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं पूरा का पूरा क्वेश्चन वापस से रीराइट करूँगा। देखो ऐसे मैं लिखूँगा therefore I is equals to integration, पर अब हम लोग क्वेश्चन में वो नहीं लिखेंगे जो दिया था, अब हम लोग वो लिखेंगे जो हमने क्वेश्चन को क्या कर लिया था, मान लिया था। क्या माना था, ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, तो मैं भी वही लिखूंगा यहाँ पर मैं लिखूंगा ए, अच्छा ए लिखूं क्या यहाँ पर? नहीं, ए की वैल्यू, ए की वैल्यू क्या one upon three, one upon three यानी ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, पहला ब्रैकेट क्या था x minus two, I think so x minus two है ना, भूल गया मैं। पहला ब्रैकेट क्या है एक्स प्लस वन है, एक्स प्लस वन पहला है, एक्स माइनस टू दूसरा है। तो ए अपॉन में पहला ब्रैकेट यानी क्या आएगा x plus one, sorry sorry sorry, यहाँ पर क्या आ जाएगा एक्स प्लस वन, यहाँ पे क्या आ जाएगा डी एक्स, खत्म। यहाँ पे क्या लिख देंगे डी एक्स। तो अरे यहाँ पे Integration, यहाँ पे डी एक्स आ गया, हाँ ए वाले के साथ अलग Integration, बी वाले के साथ अलग Integration, प्लस यहाँ पे फिर से Integration, इस बार बी, बी की वैल्यू कितनी आई फाइव अपॉन थ्री, तो फाइव अपॉन थ्री अपॉन में दूसरा वाला ब्रैकेट क्या था x minus two d x. देखो हम लोग क्वेश्चन नहीं लिखेंगे, क्वेश्चन को हमने कुछ और सब्सटीट्यूट किया था, ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, वो लिखेंगे, और उन दोनों ए और बी नहीं लिखेंगे, ए और बी की वैल्यू के साथ Integration अलग अलग, Integration क्या करेंगे हम लोग अलग अलग। अच्छा एक बार इतना आ गया, उसके बाद देखो अपने को क्या करना है। देखो क्वेश्चन वापस से लिखा, ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, Integration सेपरेट किया, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब देखो मैं क्या करूँगा, अब मैं बोल रहा हूँ ना जो, जो भी ए की वैल्यू मिली अपने को अंदर, उसको Integration के बाहर ले लो। क्यों? क्योंकि कांस्टेंट है, कांस्टेंट जब किसी के साथ हो तो मतलब होता नहीं, बाहर ले ले। तो यहाँ पर वन अपॉन थ्री मिली थी ए की वैल्यू, ए Integration के अंदर लिखा था, अभी बाहर लिख लो, वन अपॉन थ्री को इधर लिख लो बाहर, तो अंदर अपॉन में तो समझ में आ रहा है एक्स प्लस वन और डी एक्स है, ऊपर वन अपॉन थ्री तो बाहर चला गया, तो यहाँ पे कुछ नहीं बचा, नहीं क्या बचेगा वन, यहाँ पर प्लस Integration ये फाइव अपॉन थ्री बाहर ले लिया, अपॉन में तो समझ में आ रहा है x minus two d x, ये पूरा फाइव माइनस थ्री तो बाहर चला गया, तो ऊपर कुछ नहीं बचा, यानी कि वन, खत्म हो गया। एक बार इतना हो गया ना, तो मुझे एक चीज़ बताओ, वन अपॉन एक्स का Integration क्या होता है लॉग एक्स, पढ़ा है हम लोगों ने, वन अपॉन एक्स का Integration क्या होता है log x plus c, log x होता है ना, तो ये भी वन अपॉन एक्स के बराबर ही है, one upon x plus one, plus one का मतलब नहीं, वन अपॉन एक्स ना, वन अपॉन एक्स के बराबर ही है, तो वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स होता है, तो one upon x plus one का क्या हो जाएगा लॉग ब्रैकेट में एक्स प्लस वन, खत्म। फिर यहाँ पे plus five upon three integration के बाहर है, as it is copy paste, इस पूरे का क्या आ जाएगा वन अपॉन एक्स का फॉर्मूला लॉग ब्रैकेट में एक्स माइनस टू, और क्योंकि मैंने यहाँ पे भी Integration ले लिया, यहाँ पे भी Integration ले लिया, तो लास्ट में क्या कर देंगे plus c, and this is our answer. ये अपना क्या है आंसर है। आसान है एकदम, आसान है कि नहीं, बहुत ज़्यादा आसान है, बस तुम लोगों को मेहनत पता है किधर करनी है। एक तो तुमको प-, याद रखना है भाई कि ये जो सब्सटीट्यूशन है ये कैसे किया जाता है, और एक बार सब्सटीट्यूशन हो गया तो ए और बी की वैल्यू निकालने में थोड़ी सी मेहनत तुमको करनी पड़ेगी। ए और बी की वैल्यू निकल गई, उसके बाद तो हर बार यही होगा कि ए और बी की वैल्यू के साथ लिखेंगे, फिर ए की वैल्यू बी की वैल्यू Integration के बाहर आ जाएगी, अंदर वन अपॉन एक्स का formula log x, one upon x का फॉर्मूला लॉग एक्स, ऐसे ही खत्म हो जाएगा हर बार क्वेश्चन। समझ में आया? चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर।
मेरा गला ठीक नहीं है तो थोड़ी सी अगर आवाज़ तुम लोगों को सही नहीं आ रही होगी तो इग्नोर कर देना थोड़ा, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पर देखो चलते अपने सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन में हम लोग लिखेंगे लेट, क्या लिखेंगे, let I is equals to वही Integration जो भी क्वेश्चन दे दिया लिख लेता हूँ। क्या दिया ऊपर लिखा है टू एक्स प्लस वन, लिख देता हूँ मैं टू एक्स प्लस वन। नीचे क्या लिखा है एक्स, लिख देता हूँ एक्स। यहाँ पे क्या लिखा है एक्स माइनस वन, चलो लिख देते हैं एक्स माइनस वन। यहाँ पे क्या लिखा है एक्स माइनस फोर, लिख देते हैं एक्स माइनस फोर। इतना समझ में आया। और यहाँ पे डी एक्स, यहाँ पर d x, x, x minus one, x minus four, ठीक है। ये क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर ना नीचे अगर तुम लोग डिनोमिनेटर में देखोगे, मैंने कहा डिनोमिनेटर देखा करो, तो एक ब्रैकेट दो ब्रैकेट, यहाँ पे ब्रैकेट नहीं दिया पर रियलिटी में ये भी एक ब्रैकेट ही है, तो एक दो तीन ब्रैकेट है। नीचे कितने फैक्टर्स है, तीन फैक्टर, तीन फैक्टर नहीं तीन ब्रैकेट है नीचे, तो तीन ब्रैकेट है तो सब्सटीट्यूशन भी कौन सा करेंगे, तीन वाला। तीन वाले का सब्सटीट्यूशन तुम लोगों को अगर याद नहीं हो तो मैं दिला दूँ, ए के अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी के अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, सी के अपॉन में तीसरा ब्रैकेट, ऐसा ही है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे लेट, क्या लिखेंगे लेट, पूरा क्वेश्चन छाप लेंगे, टू एक्स प्लस वन अपॉन में एक ब्रैकेट में एक्स, एक ब्रैकेट में एक्स माइनस वन, एक ब्रैकेट में x minus four is equals to, क्या मान लेंगे इसको, हम लिखेंगे ए, ए के अपॉन में पहला ब्रैकेट, पहला ब्रैकेट क्या है एक्स प्लस बी, बी के अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, दूसरा ब्रैकेट कौन सा एक्स माइनस वन है तो x minus one plus c, c के अपॉन में कौन सा ब्रैकेट आएगा, तीसरा वाला ब्रैकेट, तीसरा वाला ब्रैकेट कौन सा एक्स माइनस फोर, लिख दिया मैंने, सब्सटीट्यूट कर दिया एक बार इसको। अच्छा एक बार सब्सटीट्यूट कर दिया, इसको हाईलाइट करके रख लेता हूँ क्योंकि लास्ट में ये काम आएगा अपने। अब इसी का यूज़ करके अब इसमें से तीन तीन वैल्यूज़ निकालनी पड़ेंगी। कौन कौन सी तीन वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ए की भी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, बी की भी वैल्यू निकालनी पड़ेगी और सी की भी। कैसे निकालेंगे, सेम जैसे पिछली बार करते थे। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये पूरा डिनोमिनेटर यहाँ से वहाँ पे भेज देंगे, तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर तीनों में जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इधर क्या लिखा है टू एक्स प्लस वन, ये बच जाएगा, डिनोमिनेटर तो पूरा उधर चला गया। इधर आया ए अपॉन एक्स और साथ में मल्टीप्लिकेशन में तीनों x, x minus one, x minus four plus b upon x minus one आ गया, मल्टीप्लिकेशन में तीनों x, x minus one, x minus four plus c upon x minus four आ गया और मल्टीप्लाई में तीनों x, x minus one, x minus four. अब होगा क्या यहाँ पर, ये देखो ये एक्स एक्स से कट जाएगा, ये जो एक्स माइनस वन है ये एक्स माइनस वन से कट जाएगा, ये x minus four x minus four से कट जाएगा। समझ में आया? तो बचेगा क्या अपने पास, अपने पास बचेगा ये टू एक्स प्लस वन, यहाँ पर क्या बचा ए, और ए के साथ ये दो ब्रैकेट बच गए, एक ब्रैकेट एक्स माइनस वन वाला, एक ब्रैकेट एक्स माइनस फोर वाला, प्लस बी, बी के साथ ये दो ब्रैकेट बच गए एक्स और एक्स माइनस फोर।
plus c. C के साथ अपने पास दो ब्रैकेट बचे हैं, एक एक्स बचा और एक एक्स माइनस वन बचा हुआ है। खत्म हो गया इतना, इतना समझ में आ गया तुम लोगों को। अब चलो ठीक है, इसमें से मेरे को ए और बी और सी की वैल्यू चाहिए, तो कैसे निकालेंगे? सेम वैसे ही यहाँ पर अगर तुमको ए की वैल्यू चाहिए, देखो उसमें क्या था, ए की वैल्यू चाहिए तो बी को हटाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, अगर ए की वैल्यू चाहिए तो बी और सी दोनों को हटाना पड़ेगा। ए की वैल्यू चाहिए तो सिर्फ ए बचना चाहिए, मतलब बी और सी दोनों को हटाना पड़ जाएगा। बी की वैल्यू चाहिए तो ए और सी दोनों को हटाना पड़ेगा। अगर मुझे सी की वैल्यू चाहिए तो मुझे ए और बी दोनों को हटाना पड़ेगा, मतलब जिस भी एक की वैल्यू चाहिए उसको छोड़ के बाकी के दो को क्या करना पड़ेगा, मुझे हटाना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, वेरी सिंपल, बहुत आसान है। देखो मैं वो लिख देता हूँ यहाँ पे टू फाइंड ए, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ पर इस साइड में टू फाइंड ए। पहले मेरे को ए की वैल्यू चाहिए, किसकी वैल्यू चाहिए, ए की, इस ए की वैल्यू चाहिए। तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए मुझे किसको किसको जीरो बनाना पड़ेगा, बी को और सी को। किसको किसको, बी को और सी को जीरो बनाना पड़ेगा। तो ज़रा ध्यान से देखो, बी कहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है बी, सी कहाँ पर लिखा है, यहाँ पर लिखा हुआ है सी। इन दोनों को ज़ीरो बनाना है, लेकिन सवाल ये आता है कि ज़ीरो बनाएंगे कैसे सर? तो मैं बोलूँ ज़ीरो बनाने के लिए जब दो दो को एक साथ ज़ीरो बनाना हो तो तुम लोग क्या करोगे, तुम लोग देखोगे कि उन दोनों में कॉमन क्या है, उन दोनों में, उन दोनों के बाजू में तुमको दो दो ब्रैकेट दिख रहे हैं, दोनों में से ना कोई एक ब्रैकेट होगा जो दोनों में सेम होगा। दिख रहा है क्या? ये देखो x माइनस फोर और एक्स माइनस वन ये कॉमन है, लेकिन ये दिख रहा है क्या, ब्रैकेट में x ब्रैकेट में x, ये दोनों में कॉमन है, है ना, कॉमन है ना दोनों के अंदर। तो मैं क्या करूँगा मालूम है, इस कॉमन वाले पार्ट को ज़ीरो बना दूंगा। इसको कैसे ज़ीरो बनाएंगे, यहाँ पे सिर्फ x लिखा है, अगर आप ऐसे लिखा होता है x माइनस वन तो मैं इस x की जगह क्या डाल देता, वन डाल देता, तो वन माइनस वन कट के ज़ीरो हो जाता। अगर ऐसा लिखा रहता x प्लस वन और यहाँ पे क्या लिखा रहता है x प्लस वन, तो मैं x की जगह क्या डाल देता, minus one, minus one plus one cut के जीरो हो जाता। यहाँ पे डायरेक्टली x लिखा है तो पता है क्या करूँगा मैं, डायरेक्टली x की जगह पे जीरो डाल दूंगा, इसको जीरो डाल दूंगा तो जीरो इंटू ये भी जीरो, जीरो इंटू ये भी पूरा जीरो, जीरो इंटू ये भी जीरो, जीरो इंटू ये भी जीरो, पूरा जीरो, ये भी पूरा जीरो, ये भी पूरा जीरो। समझ में आया? तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा टू फाइंड ए, ए की वैल्यू निकालने के लिए मैं यहाँ पे लिख दूंगा put x is equals to zero, x की वैल्यू क्या पुट कर दूंगा मैं, जीरो। तो पूरा ही क्वेश्चन कैसे आ जाएगा, ये देखो टू लिखा है टू, एक्स लिखा है तो एक्स की वैल्यू क्या पुट कर दी मैंने जीरो, ब्रैकेट में zero plus one is equals to a, x minus one, मैं एक्स के लिए लिखूंगा जीरो फिर minus one, x minus four, x के क्या लिखेंगे जीरो फिर माइनस फोर, खत्म। फिर वहाँ पे क्या हुआ, ये देखो यहाँ पे जीरो पड़ गया ना, तो ये इंटू ये, ये इंटू ये पूरा जीरो हो गया, ये इंटू ये, ये इंटू ये पूरा जीरो, तो बी और सी तो पूरा गायब ही हो गया, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, बी सी गायब हो चुका है, क्यों लिखूंगा मैं, इतना लिखता हूँ ना। चलो देखो टू जीरो से कितना हो जाता है जीरो, ये भी गायब हो गया, बचा क्या सिर्फ यहाँ पे one is equals to a इस ब्रैकेट में zero minus one, zero minus one, zero का मतलब होता नहीं है कुछ, बचेगा माइनस वन। इस ब्रैकेट में जीरो माइनस फोर, जीरो का मतलब कुछ नहीं होता है, क्या बचेगा, सिर्फ माइनस फोर बचेगा। समझ में आया? तो one is equals to a, multiply करो ना जरा तो इन दोनों, इन दोनों को, फोर वन ज़ा फोर, ब्रैकेट है ना, ब्रैकेट ब्रैकेट मल्टीप्लाई हो जाता है, तो फोर वन ज़ा फोर, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और ये ए है तो क्या आ जाएगा फोर ए, क्या आ जाएगा फोर ए, फोर वन ज़ा फोर, फोर ए ज़ा फोर ए, माइनस माइनस प्लस हो गया तो बचा फोर ए, फोर को इधर भेज दो, वहाँ पे मल्टीप्लाई है, यहाँ पे डिवाइड हो जाए तो one upon four is equals to a. Here we got the value of a. किसकी वैल्यू मिल गई अपने को, ए की वैल्यू। समझ में आया? ए की वैल्यू निकालने के लिए बी और सी दोनों को साथ में क्या बनाना पड़ेगा अपने को, जीरो। क्या बनाना पड़ा, जीरो। समझ में आया? अब यहीं पर मैं लिखता हूँ टू फाइंड बी, यहाँ पर एक लाइन बनाता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टू फाइंड बी, मुझे बी की वैल्यू फाइंड करनी है। अब तुम लोग सोचो यार, अगर मेरे को बी की वैल्यू फाइंड करनी है तो मुझे ए को और सी को दोनों को एक साथ में ज़ीरो बनाना पड़ेगा। और मैंने कहा जब दो को साथ में ज़ीरो बनाना हो तो देखो दोनों में कॉमन क्या है, तो ए और सी में कॉमन ढूंढना है ना, वेरी सिंपल, अभी ढूंढ लेते हैं। यहाँ पर ए के बाजू में लिखा हुआ है एक्स माइनस फोर, सी में कहीं पे लिखा है क्या एक्स माइनस फोर? नहीं। लेकिन यहाँ पर ए के बाजू में लिखा है एक्स माइनस वन, सी में लिखा है एक्स माइनस वन, हाँ लिखा है, देखो एक्स माइनस वन यहाँ पर भी है, एक्स माइनस वन यहाँ पर भी है, एक्स माइनस वन यहाँ पर ए के साथ में भी लिखा हुआ है, वहाँ पर सी के साथ में, दोनों में कॉमन है। तो इसका यूज़ करके मैं दोनों को साथ में ज़ीरो बना दूंगा। अब ज़ीरो कैसे बनाएं, वो भी बहुत सिंपल है। यहाँ पर क्या लिखा है, एक्स माइनस वन लिखा है ना, क्या लिखा है, एक्स माइनस वन। ये जो एक्स दिख रहा है एक्स, इसकी जगह तुम लोग वन डाल दो तो वन माइनस वन कट के ज़ीरो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पुट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ put x is equals to one, तो पूरा क्वेश्चन वापस आएगा। यहाँ पे क्या लिखा है टू, तो मैं भी लिखूंगा टू। यहाँ पर क्या लिखा है एक्स, एक्स की वैल्यू मैंने क्या पुट कर दी वन, तो ब्रैकेट में वन। यहाँ पे क्या लिखा है प्लस वन, तो प्लस वन इक्वल्स टू। अब मुझे पता है यार यहाँ पर वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, पूरा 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 वही टर्म ही ज़ीरो हो जाने वाला है। यहाँ पर भी वन माइनस वन ज़ीरो, पूरा टर्म ए और सी पूरे ज़ीरो हो जाएंगे, बचेगा सिर्फ बी, तो मैं सिर्फ बी लिखता हूँ ना, बी ब्रैकेट में एक्स की वैल्यू कितनी पड़ी है वन, ब्रैकेट में एक्स की वैल्यू कितनी है वन और माइनस फोर, खत्म। टू वन सा कितना होता है two plus one is equals to b, एक ब्रैकेट में वन है, इसमें क्या आ जाएगा वन माइनस फोर कितना होता है माइनस थ्री, खत्म। टू प्लस वन कितना हो जाता है थ्री हो जाता है। यहाँ पर क्या हो जाता है वन थ्री ज़ा थ्री, ये माइनस है और ये बी है, तो माइनस थ्री बी, जो माइनस थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई है उसको यहाँ पे ले लो, डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑलरेडी थ्री लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है थ्री, माइनस यहाँ पे मल्टीप्लाई है, इधर पे आके क्या हो गया डिवाइड हो गया, इक्वल्स टू बी। थ्री और थ्री कटेगा, बचेगा सिर्फ माइनस, तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस वन। थ्री वन सा थ्री होता है ना, तो कट के वन आ जाएगा, पर माइनस नहीं कटा, इसलिए आंसर क्या आ जाएगा माइनस वन। ये बी की वैल्यू मिल गई अपने को। अब सेम वे में मैं क्या निकालूंगा सी की वैल्यू। यहाँ पर एक और लाइन मारते हैं हम लोग, यहाँ पर लिखते हैं टू फाइंड सी।
किसकी वैल्यू निकालनी है अब अपने को, सी की वैल्यू। सी कहाँ पर है, सी है, इसकी वैल्यू चाहिए। अगर सी की वैल्यू चाहिए तो ए और बी, ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट दोनों साथ में हटाना पड़ेगा, गायब करना पड़ेगा, जीरो बनाना पड़ेगा। तो मैंने कहा जब दो को साथ में जीरो बनाना है तो देखो दोनों में कॉमन क्या है। तो फिलहाल इन दोनों में मेरे को कौन सा कॉमन दिखना है, तुम लोग खुद सोचो। क्या ये x minus one, x minus one दोनों में कॉमन है? नहीं। यहाँ पर देखो x माइनस फोर इसमें भी है, x माइनस फोर इसमें भी है, x माइनस फोर दोनों में क्या है, कॉमन है। तो x माइनस फोर को मैं जीरो बना देता हूँ। अब x माइनस फोर क्या करूँगा, जीरो बन जाएगा। x के पे अगर फोर लिख दूंगा हो गया फोर माइनस फोर जीरो। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ put x is equals to four, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, क्या लिख देता हूँ, put x is equals to four, खत्म हो गया। चलो ठीक है, पूरे क्वेश्चन को वापस से लिखेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है, टू, तो मैं भी लिखूंगा टू। यहाँ पर x लिखा है, x की जगह पे मैं क्या पुट कर रहा हूँ, फोर, तो यहाँ पे क्या लिख दूंगा, फोर। फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ, प्लस वन, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे प्लस वन इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या आ जाएगा, इक्वल्स टू, यहाँ पर a जो है x माइनस फोर है इसके अंदर, तो फोर माइनस फोर कट के जीरो हो जाएगा, पूरा गायब हो जाएगा। मुझे पता है a भी गायब हो जाएगा, b में भी फोर माइनस फोर जीरो हो जाएगा, बचने वाला c है, तो मैं सिर्फ c लिखता हूँ ना। c ब्रैकेट में x, x के पे क्या पुट किया गया है, फोर। फिर यहाँ पर एक और ब्रैकेट है, एक और ब्रैकेट, x के पे क्या आएगा, फोर, यहाँ पे minus one, four minus one खत्म। टू फोर से कितना होता है, eight plus one is equals to, is equals to, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऐसे ही रहेगा, फोर ऐसे ही रहेगा, फोर माइनस वन कितना होता है, थ्री होता है, तो यहाँ पर एट प्लस वन कितना हो जाता है, नाइन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व सी, ट्वेल्व मल्टीप्लायर है, यहाँ पे ले लो, डिवाइड हो जाएगा, तो नाइन ऑलरेडी है, अपॉन में डिवाइड में ट्वेल्व आ गया, is equal to C, is equals to C. यहाँ पर देखो दोनों थ्री के टेबल में ना, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो मुझे मिल गया C is equals to three upon four, ये मेरी सी की वैल्यू मिल गई। ये किसकी वैल्यू मिल गई, सी की। तो देखो हम लोगों ने ए निकाल लिया, हम लोगों ने बी निकाल लिया और हम लोगों ने सी निकाल लिया। This is the most important part of the question, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। मैं बता रहा हूँ, ये सब्सटीट्यूट करना, उसमें से ए बी सी निकालना, यही बस एक बोलते हैं ना, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो तुमको आनी चाहिए। आगे तो क्वेश्चन का आंसर तो तुरंत निकल ही जाता है, लॉग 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 खत्म हो जाएगा क्वेश्चन, समझ में आया। तो अब चलो करेंगे क्या मालूम है, अब हम लोग क्वेश्चन को वापस से लिखेंगे, पर इस बार क्वेश्चन में ये लिखेंगे क्या, ये नहीं नहीं, इसकी जगह क्या लिखेंगे, ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, सी अपॉन में तीसरा ब्रैकेट। तो मैं यहाँ पर चलता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ therefore integration I is equals to integration A, A की वैल्यू क्या आ गई वन अपॉन फोर, तो मैं ए नहीं लिखूंगा, ए की वैल्यू वन अपॉन में ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, पहला ब्रैकेट क्या था एक्स डी एक्स, बी के लिए अलग से Integration ले लूँगा, तो फिर Integration बी, बी की वैल्यू क्या आई थी माइनस वन, अपॉन में दूसरा वाला ब्रैकेट क्या था x minus two d x, खत्म। ये एक्स माइनस टू ही था ना कि कुछ और था, एक्स माइनस वन था। अबे बी के अपॉन में क्या आ जाएगा, एक्स माइनस वन आ जाएगा, यहाँ पे लिख देता हूँ वन, अरे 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 यहाँ पर लिख देता हूँ मैं वन, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, प्लस, फिर Integration, फिर यहाँ पे सी, सी यानी थ्री अपॉन फोर, और अपॉन में क्या आ जाएगा ब्रैकेट, तीसरा वाला ब्रैकेट क्या था x minus four d x, खत्म हो गया। इतना समझ में आया। अब चलो देखो सॉल्व करते हैं। Therefore I is equals to, यहाँ पर मैंने निकाला ए बी सी की जो भी वैल्यू आई उसको Integration के बाहर ले लो, वन अपॉन फोर Integration के बाहर, अंदर बचा अपॉन में एक्स, ऊपर वन अपॉन फोर चला गया, कुछ नहीं यानी वन, ऊपर वन ही बचता है। ये माइनस वन को बाहर ले लिया, माइनस वन को बाहर लिया तो ये प्लस गायब हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, Integration में क्या one upon x minus one d x, ऊपर कुछ नहीं बचा यानी वन ही ना, प्लस थ्री अपॉन फोर को बाहर ले लो, ऊपर कुछ नहीं बचा यानी वन, नीचे x minus four d x, इतना समझ में आया। उसके बाद क्या होगा, therefore I is equals to one upon four, ये वन अपॉन एक्स का Integration क्या होता है लॉग एक्स, प्लस, प्लस नहीं सॉरी माइनस वन है, minus one, one upon x minus one है, यहाँ पे माइनस वन लगा लेकिन फॉर्मूला वही लगेगा, वन अपॉन एक्स का लॉग ब्रैकेट में वही आ जाएगा एक्स माइनस वन, फिर यहाँ पे प्लस है तो मैं भी लिखता हूँ प्लस थ्री अपॉन फोर लिख देता हूँ, यहाँ पर one upon x minus four वही वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स होता है तो लॉग ब्रैकेट में एक्स माइनस फोर, और आगे कुछ नहीं यानी कि plus c, this is our answer. आसान है एकदम, चिंती एकदम, समझ में आया, हो गया, खत्म हो गया क्वेश्चन। कुछ नहीं, मैं बताऊँ ए बी सी की वैल्यू निकालने में मेहनत है, बाकी तो ऐसे ही लिख के ए बी सी को बाहर निकाल के लॉग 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 खत्म हो जाता है, आंसर आ जाता है। समझ में आया। चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। अब थर्ड क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, है ऐसा ही, थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा। देखो क्या करना है, हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं पहले। Let I is equals to, question में क्या लिखेंगे, let I is equals to integration, question छाप लेता हूँ। क्या दिया क्वेश्चन, ऊपर क्या लिखा, x square plus x minus one, मैं भी लिख देता हूँ x square plus x minus one. नीचे क्या लिखा हुआ है, नीचे क्या लिखा है, x square plus x minus six, x square plus x minus six, अब बाजू में क्या है, डी एक्स है। ये मेरे को क्वेश्चन दे रखा है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ना देखो दिक्कत क्या है कि मैंने तुम्हें बोला था हर क्वेश्चन में अपॉन होगा, अपॉन तो है, पर मैंने तुम्हें एक चीज़ और बोली थी कि नीचे ब्रैकेट होगा, इसमें नीचे ब्रैकेट है, नीचे ब्रैकेट है ही नहीं, नीचे ब्रैकेट है ही नहीं, तब क्या कर सकते हैं, है ना। तो क्या नीचे ब्रैकेट बना सकते हैं? हाँ नीचे ब्रैकेट बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? नीचे देखो क्या दिया हुआ है, नीचे दिया हुआ है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। कैसा, कौन सा इक्वेशन दिया है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तुम लोग खुद ही सोचो ना, x square plus x minus six एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हम लोग फैक्टराइजेशन कर सकते हैं, ये फर्स्ट टर्म को थर्ड टर्म से मल्टीप्लाई करके जो भी आया उसको बीच में ला के हम लोग फैक्टराइजेशन कर सकते हैं ना। तो नीचे भी ब्रैकेट बन जाएगा, क्या बन जाएगा, ब्रैकेट, और ब्रैकेट बन के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। लेकिन हम लोग डायरेक्टली वैसा सॉल्व करेंगे नहीं, हम लोग पता है कैसे सॉल्व करेंगे, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, ये क्वेश्चन ध्यान देने वाला है। सबसे पहले हम लोग पता है क्या करेंगे, सबसे पहले ना मुझे दिख रहा है नीचे एक्स स्क्वायर है, ऊपर भी एक्स स्क्वायर है, नीचे भी एक्स है ऊपर भी एक्स है, प्लस एक्स प्लस एक्स। दिक्कत क्या है, नीचे माइनस सिक्स है ऊपर माइनस वन है। तो मैं पहले ट्राई करूंगा कि जो टर्म नीचे है वैसा सेम डिट्टो टर्म किधर आ जाए ऊपर, जो पूरा नीचे टर्म है वही सेम टर्म किधर आना चाहिए ऊपर। तो नीचे क्या लिखा हुआ है उसको एज इट इज लिख लेता हूँ, x square plus x minus six d x. नीचे जो लिखा है उसको एज इट इज लिख लेते हैं। ऊपर मैं सोचूंगा जो नीचे सेम ऊपर आ जाए, तो कैसे आएगा, ये एक्स स्क्वायर और प्लस, देखो एक्स स्क्वायर है ऊपर भी एक्स स्क्वायर है सेम है लिख लो, प्लस एक्स है ऊपर भी प्लस एक्स है सेम है लिख लो। दिक्कत किधर, इसमें माइनस सिक्स है उसमें माइनस वन लिखा हुआ है, उसमें क्या लिखा माइनस वन लिखा हुआ है। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए क्या माइनस सिक्स चाहिए, तो क्या मैं माइनस वन को ऐसे नहीं लिख सकता, क्या मैं माइनस वन को ऐसे नहीं लिख सकता, मुझे माइनस सिक्स चाहिए ना, तो मैं एक काम कर देता हूँ, मैं उसको लिख देता हूँ minus seven minus six plus five, ऐसा लिख सकता हूँ मैं, माइनस सिक्स प्लस फाइव ऐसे लिख के क्या होगा, ज़रा ध्यान से देखो, माइनस सिक्स प्लस फाइव लिखूंगा तो five minus six minus one होता है, और माइनस सिक्स के वजह से मेरे को नीचे माइनस सिक्स चाहिए, ऊपर मुझे ऊपर माइनस सिक्स चाहिए, नीचे है तो ऊपर भी आ गया, समझा। मैं माइनस वन को ऐसे लिख सकता हूँ माइनस सिक्स प्लस फाइव, तो मैं लिख देता हूँ, क्या लिख देता हूँ माइनस सिक्स प्लस फाइव। देखो बहुत ईजी दिमाग था, मैंने सोचा नीचे माइनस सिक्स है मुझे ऊपर भी माइनस सिक्स चाहिए, तो ऊपर माइनस सिक्स आ गया, लेके आ जाऊँगा माइनस सिक्स, लेकिन ऊपर एक्चुअली माइनस फाइव था, माइनस वन था ना, तो बैलेंस करने के लिए प्लस फाइव लगा दिया, minus six plus five balance होकर माइनस वन बन जाता है। समझ में आया, ये अपने को दिमाग लगाने वाला पार्ट है। अच्छा ठीक है, एक बार ये ऐसा हो गया, उसके बाद पता है क्या करेंगे, नीचे नीचे वाला पार्ट ऊपर वाले से मैच कर रहा है, जहाँ पे मैच कर रहा है वहाँ पे ऊपर ब्रैकेट बना दो। और ब्रैकेट बनाने के बाद करो क्या मालूम है, इस पूरे डिनोमिनेटर को एक बार उसके साथ लेके जाओ और एक बार इसके साथ। ध्यान से देखो, मैं किसी दूसरे मार्कर का यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर देखो, इस पूरे डिनोमिनेटर को एक बार यहाँ पर इसके साथ, एक बार यहाँ पर इस फाइव के साथ लेके जाओ। समझ में आया? तो ठीक है, उसको उनके साथ लेके जाते हैं। अच्छा, लेके जाने के लिए करेंगे क्या, एक बार Integration, ये पूरा जो ऊपर ब्रैकेट था x square plus x minus six upon में ये denominator x square plus x minus six और डी एक्स, Integration भी अलग अलग हो जाएगा। फिर यहाँ पे प्लस लिखा है, मैं भी लिखूंगा प्लस, फिर Integration यहाँ पे क्या है फाइव अपॉन में सेम डिनोमिनेटर इधर भी आएगा उधर भी जाएगा, तो x square plus x minus six d x, खत्म हो गया। यहाँ पर क्या होगा, ये पूरा टर्म कट जाएगा, कटने के बाद हमें बचेगा क्या, Integration सब कट जाता है तो वन बचता है, तो integration one d x plus यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये जो फाइव है इसको फाइव को Integration के बाहर लिख लेते हैं, अंदर बच जाएगा one upon x square plus x minus six d x, ये बच गया वहाँ पर। अब देखो, अब मैंने क्या बोला, यहाँ पे क्या लिखा है, Integration ऑफ वन, वन का Integration अपने को आता है, बहुत सिंपल है, वन का Integration एक्स होता है, तो इसका Integration तो पता है, तो इसमें कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, इसको ऐसे ही लिखते चलो, लास्ट में वन का Integration डाल के एक्स लिख देंगे। इसका Integration कैसे आएगा सर, तो देखो इसका Integration निकालने के ना दो तरीके, एक तरीका क्या कि मैं इसको पहले जो नीचे ये जो दिया हुआ है ना x square plus x minus six, इसको मैं पहले क्या कर दूँ, फैक्टराइज। क्या कर दूँ, फैक्टराइज। फैक्टराइज करने के बाद वहाँ पे ब्रैकेट्स बन जाएंगे और फिर ब्रैकेट बनने के बाद मैं पार्शियल फ्रैक्शन लगा के उसको क्या कर दूंगा, सॉल्व कर दूंगा। समझ में आया? नहीं तो एक दूसरा तरीका भी है। दूसरा तरीका क्या है कि मैं यहाँ पर थर्ड टर्म लगा के सॉल्व कर दूँ। देखो ना, ऊपर वन है, नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, नीचे कौन सा इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। मैं यहाँ पर थर्ड टर्म लगा के भी सॉल्व कर सकता हूँ। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ? तो चलो ठीक है, लेकिन फिलहाल ये जो एक्सरसाइज है पार्शियल फ्रैक्शन का, तो मैं तुमको पार्शियल फ्रैक्शन से कराता हूँ। पार्शियल फ्रैक्शन के लिए पहले ही पूरे को क्या करना पड़ेगा, फैक्टराइज। यहाँ पे करके दिखाने की जरूरत नहीं, कहीं पे कोने में फैक्टराइज कर लेते हैं। X square plus x minus six. देखो फैक्टराइज कैसे किया जाता है, यहाँ पे पहला टर्म कुछ भी नहीं यानी वन, यहाँ पे लास्ट टर्म क्या है माइनस सिक्स, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो वन इंटू माइनस सिक्स कितना आ जाएगा माइनस सिक्स। दो नंबर चाहिए, मल्टीप्लाई करने पे माइनस सिक्स आए, जोड़ने घटाने पर बीच वाला, बीच वाला कुछ नहीं यानी क्या वन वन आ जाए, तो माइनस सिक्स को दो नंबर लिखो, लिख देता हूँ ना, टू थ्री ज़ा, टू थ्री ज़ा सिक्स होता है और जोड़ घटा के वन भी आ जाएगा। अच्छा बीच में मुझे क्या चाहिए, प्लस वन चाहिए, क्या चाहिए प्लस वन। तो जब बीच वाला नंबर प्लस में चाहिए होता है तो इन दोनों में से बड़े नंबर को प्लस लिखते हैं, छोटे नंबर को माइनस। अब देखो मल्टीप्लाई करो, थ्री टू ज़ा six plus minus minus, multiply करने पे माइनस सिक्स आया, जोड़ दोगे तो थ्री माइनस टू कितना हो जाता है प्लस वन। समझ में आया? तो ठीक है, अब ये क्या हो जाएगा, हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स, आजू बाजू वाले ऐसे ही रहते हैं, बीच का जो वन एक्स है उसको ऐसे लिख दूंगा minus two x plus three x minus two x plus three x, खत्म। अच्छा इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है क्या? यहाँ पर एक्स स्क्वायर यहाँ पे एक्स है, दोनों में से एक्स कॉमन है, एक्स स्क्वायर में से एक्स चला गया तो क्या बचेगा एक्स माइनस, यहाँ पर से एक्स चला गया क्या बचेगा टू प्लस, इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, हाँ ये भी थ्री के टेबल का है, ये भी थ्री के टेबल का है, तो थ्री कॉमन आ रहा है, यहाँ पे से थ्री चला गया तो क्या बचा सिर्फ एक्स, फिर बीच में माइनस है तो माइनस सिक्स में से थ्री चला गया तो कितना बचेगा टू, क्योंकि थ्री टू ज़ा सिक्स होता है, थ्री चला गया तो टू वहाँ पे बच गया। समझ में आया? अच्छा ये भी एक्स माइनस टू है, ये भी एक्स माइनस टू है, तो एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स माइनस टू और एक ब्रैकेट में बचा हुआ है यानी एक्स प्लस थ्री आ जाएगा। ये बन गया उसका factor x minus two x plus three. इसका मतलब जब मैं अगले लाइन का क्वेश्चन लिखूंगा तो मैं ऐसे लिखूंगा I is equal to integration one, इसका Integration हम लोग को आता है पर लास्ट में लेंगे Integration प्लस फाइव, यहाँ पर आ जाएगा Integration वन अपॉन में एक ब्रैकेट में एक्स माइनस टू, एक ब्रैकेट में x plus three d x. ये पूरा क्वाड्रेटिक इक्वेशन फैक्टर बन के कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब देखो जिसको ये नहीं समझ में आया बच्चा, वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टराइज करने का मेथड है, ऐसे ही किया जाता है। और अगर मैं तुम लोगों को ना अभी ये सिखाने लग जाऊंगा ना कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे फैक्टराइज करते हैं, तो ये सिखाने बैठ गया ना तो बहुत टाइम लग जाएगा। तुम लोगों को अगर ना फैक्टराइज करने नहीं आता ना तो एक काम करना, टेंथ स्टैंडर्ड की बुक में फैक्टराइज करना सिखाया है तो कोई भी यूट्यूब पे वीडियो सर्च कर लेना, how to factorise quadratic equation, tenth standard का वीडियो देख लेना, तो वहाँ पे तुम लोगों को ये चीज़ बेटर समझ में आ जाएगी। फिलहाल मैंने यहाँ पे करके दिखाया है, जिसको आता रहेगा उसको समझा रहेगा, नहीं आता तो पहले उसको सर्च कर लेना, क्योंकि ये टॉपिक अगर इधर कवर करने जाएंगे ना बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा। तो फिलहाल फैक्टराइज करने के बाद कुछ ऐसा आ रहा है, तो अब मैं क्या करूँगा, अब मेरे को इसका काम नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ।
इसका काम अपने को नहीं है, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। अपने को अब यहाँ पे Integration लेना है। Integration ऑफ वन अपने को ऑलरेडी आता है, पर इसका Integration लेने के लिए ये तो पार्शियल फ्रैक्शन दिख रहा है, नीचे दो दो ब्रैकेट है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, सब्सटीट्यूट करके सॉल्व करना पड़ेगा। तो अब हम लोग करेंगे सब्सटीट्यूशन। अब हम लोग लिखेंगे लेट, ये पूरा क्वेश्चन लिख लूँगा, वन अपॉन में ब्रैकेट में एक्स माइनस टू ब्रैकेट में x plus three is equals to, क्या मान लेते हैं हम लोग, दो ब्रैकेट है ना, तो ए अपॉन में पहला ब्रैकेट प्लस बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट, ए अपॉन में पहला ब्रैकेट आ गया, बी के अपॉन में दूसरा ब्रैकेट यानी कि एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, खत्म। इतना अपने को आता है। अच्छा, उसके बाद मैंने कहा इसको हाईलाइट कर लेना क्योंकि ये अपने काम आता है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसके बाद मैं ए और बी की वैल्यू निकालूंगा। वैल्यू कैसे निकालेंगे, वेरी सिंपल, ये पूरा डिनोमिनेटर वहाँ पे भेज दो जाके, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई होगा और यहाँ पर भी मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे से बचेगा क्या, वन, वहाँ पर a upon x minus two, पूरा डिनोमिनेटर उधर गया, इसमें मल्टीप्लाई हो गया, तो multiply by x minus two और x plus three plus b के साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो b upon x plus three multiply में एक्स माइनस टू और एक्स प्लस थ्री, तो x minus two x minus two cut जाएगा, x plus three x plus three cut जाएगा, तो बचेगा क्या, यहाँ पर आ जाएगा one is equals to a, और यहाँ पर क्या है एक्स प्लस थ्री है, प्लस यहाँ पर क्या है बी, और यहाँ पर क्या है एक्स माइनस टू है। ये इतना मेरा बच गया, इतना हम लोगों का क्या हो गया, पार्ट बच गया। अब इसमें से ए और बी की वैल्यू चाहिए, इसमें से क्या चाहिए, ए और बी की वैल्यू। तो ए और बी की वैल्यू निकालना तो बहुत सिंपल होता है, मैंने बताया था कैसे निकाला जाता है। जब ए की वैल्यू चाहिए तो बी को हटाना पड़ेगा, बी की वैल्यू चाहिए तो ए को हटाना पड़ेगा। तो मैं बीच में कर लेता हूँ यहाँ पे पार्टीशन, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ to find a, to find a, पहले मेरे को ए की वैल्यू चाहिए। अच्छा, ए की वैल्यू चाहिए तो बी को जीरो बनाना पड़ेगा। बी को कैसे जीरो बनाएंगे, बी के बाजू में लिखा है एक्स माइनस टू, क्या लिखा हुआ है एक्स माइनस टू, इसको जीरो बनाना है ना, ये जो एक्स दिख रहा है एक्स, एक्स के पे टू लिख दो, टू माइनस टू कट जाएगा, अपने आप जीरो हो जाएगा। तो मैं लिख देता हूँ put x is equals to two, x की वैल्यू क्या डाल दिया मैंने टू, तो देयरफॉर पूरा क्वेश्चन वापस लिखो, one one is equals to a, मैं भी लिखूंगा ए, ब्रैकेट में एक्स प्लस थ्री, एक्स के पे क्या लिख दूंगा टू, तो टू प्लस थ्री, फिर यहाँ पे प्लस है तो मैं लिखूंगा plus b, x minus two, x की वैल्यू क्या डाला है टू, तो टू माइनस टू, ये तो मुझे पहले से पता है बी कट के जीरो होने वाला है, वन इज इक्वल टू, पर छोटा सा था इसलिए मैंने लिख दिया, बी तो पूरा जीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा फाइव ए बच जाएगा, टू प्लस थ्री फाइव और ए, फाइव को यहाँ पर ले लूँ तो यहाँ पे आके डिवाइड हो जाएगा, one upon five is equals to a, ये मेरी हो गई ए की वैल्यू। किसकी वैल्यू मिल गई अपने को, ए की। अब वहाँ पे बी की वैल्यू निकालता हूँ, मैं लिख देता हूँ to find b, to find b, b की वैल्यू कैसे निकालेंगे, बी की वैल्यू निकालने के लिए ए को हटाना पड़ेगा, ए के बाजू में क्या लिखा है एक्स प्लस थ्री लिखा है, इसको जीरो कैसे बनाएंगे, एक्स के पे माइनस थ्री तो माइनस थ्री प्लस थ्री कट के जीरो हो जाएगा, तो मैं लिख देता हूँ put x equals to minus three, Put x is equals to minus three. तो पूरा इक्वेशन वापस लिखो, यहाँ पे क्या लिखा है one one is equals to a, a x की जगह पे माइनस थ्री और ये प्लस थ्री, माइनस थ्री और plus three plus b, x की जगह पे क्या आ जाएगा माइनस थ्री और फिर उसके बाद में माइनस टू है, खत्म। वन इज इक्वल्स टू, ये दोनों कट जाएंगे, पूरा ए जीरो बन जाएगा, बचेगा बी और माइनस थ्री माइनस टू क्या होता है माइनस फाइव, तो minus five b, minus five को यहाँ पे ले लो तो मेरे को मिल जाएगा minus one upon five is equals to b. ये किसकी वैल्यू आ गई बी की, किसकी वैल्यू मिल गई अपने को बी की वैल्यू मिल गई, ए की value one upon five, B की value minus one upon five. एक बार ये दोनों वैल्यू मिल गई तो मैं पूरे क्वेश्चन को क्या करूँगा वापस से लिखूंगा, मैं लिखूंगा क्वेश्चन को वापस से कि therefore I is equals to इंटी, याद करो क्वेश्चन में क्या था, यहाँ पे था Integration वन डी एक्स, फिर यहाँ पे बीच में था प्लस, फिर यहाँ पे बीच में क्या था प्लस, फिर एक Integration था जहाँ पर देखो Integration वन डी एक्स था, ये हम लोगों ने लिखा, प्लस यहाँ पे फाइव था, यहाँ पे क्या था फाइव था, तो हम यहाँ पे फाइव लिख देते हैं Integration के बाद, यहाँ पे क्या लिख देते हैं, यहाँ पर फाइव था तो यहाँ पे फाइव। और फिर Integration के अंदर क्या था, Integration के अंदर दिया हुआ था ये वाला क्वेश्चन, ये वाला, लेकिन इसकी जगह, इस पूरे की जगह हम लोग ये लिखेंगे ए अपॉन में पहला ब्रैकेट, बी अपॉन में दूसरा ब्रैकेट। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं लिख दूंगा ए, ए मतलब one upon five, one upon five upon में पहला ब्रैकेट, पहला ब्रैकेट क्या था अपना, पहला ब्रैकेट अपना क्या था, मैं पहला ब्रैकेट भी भूल गया, पहला ब्रैकेट क्या था अपना एक्स माइनस टू और दूसरा एक्स प्लस थ्री है, तो ए के अपॉन में x minus two plus b, b किधर अपना b, b minus one upon five upon में दूसरा वाला ब्रैकेट, दूसरा वाला ब्रैकेट क्या था एक्स प्लस थ्री, मैं बार बार भूल क्यों जा रहा हूँ, x minus two x plus three, हाँ x minus two x plus three, b के अपॉन में एक्स प्लस थ्री। अब और देखो, अब Integration, Integration सिर्फ इसके साथ लिखेंगे कि दोनों के साथ अलग अलग लिखेंगे, अपनी मर्जी है। फिर मैं दोनों के साथ अलग अलग लिखूंगा ना तो पता है क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा डी एक्स, यहाँ पे आ जाएगा Integration डी एक्स। एक चीज़ बता दो, जब Integration अलग होता है ना तो Integration के साथ वाला नंबर भी साथ में जाता है। यहाँ पे फाइव फिर Integration था तो यहाँ पर भी क्या रहेगा फाइव और फिर Integration, समझ जाना। फाइव वहाँ पे साथ में था, पूरे क्वेश्चन के साथ था, तो जब Integration सेपरेट हुआ फाइव भी साथ में सेपरेट हो गया। तो उसके बाद क्या करेंगे, I is equals to one का Integration कितना हो जाता है एक्स प्लस फाइव। देखो रुको रुको, अभी Integration मत लो, पहले जो ए और बी की वैल्यू है उसको बाहर निकालो, Integration वन डी एक्स, ये जो ए की वैल्यू है वन अपॉन फाइव इसको बाहर निकाल लेता हूँ, पहले से बाहर फाइव है, वन अपॉन फाइव बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा Integration, ऊपर कुछ नहीं यानी वन अपॉन में x minus two d x plus यहाँ पे फाइव पहले ऑलरेडी बाहर है, माइनस वन अपॉन फाइव बाहर आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा one upon x plus three d x, खत्म। ये दोनों फाइव कट जाएंगे, ये दोनों फाइव भी क्या हो जाएंगे कट जाएंगे। तो अब अपने को मिलेगा क्या, अब Integration ले लो, चलो वन का Integration एक्स, फिर यहाँ पे प्लस है तो मैं भी लिखूंगा प्लस वन का तो मतलब नहीं है, वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स होता है तो लॉग ब्रैकेट में एक्स माइनस टू खत्म। फिर यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे इंटू माइनस वन है, तो माइनस प्लस माइनस क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, माइनस वन बचेगा। और वन तो लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ माइनस लिख दो। वन अपॉन एक्स का क्या होता है, लॉग एक्स, तो लॉग ब्रैकेट में क्या है, एक्स प्लस थ्री, लास्ट में क्या आ जाएगा, प्लस सी, ये अपना आंसर है। सिंपल एकदम। वन का Integration एक्स हो गया, यहाँ पे वन बचा था, लिखने की जरूरत नहीं, वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स, यहाँ पे प्लस माइनस माइनस वन लिखने की जरूरत नहीं है, लॉग वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स, खत्म हो गया, सिंपल एकदम। और इसी के साथ हमारे तीन क्वेश्चन हो चुके हैं, जो बचे बाकी के क्वेश्चन हैं वो हम लोग करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।